Hello, welcome back to PokarAcademy. आज हम बात करेंगे Logarithm जो Diploma Semester 1 के सिलेबस में है GTU, जिनकी एग्ज़ाम मार्च 15 के करीब करीब होने वाली है। तो उससे पहले हम ये पूरा जो सिलेबस है आपका मैथमेटिक्स Basic Mathematics का वो कंप्लीट कर देंगे। उससे पहले पहले जान लेते हैं किस तरह से आपको एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, कौन-कौन से चैप्टर किन-किन कंटेंट में होते हैं। तो उससे पहले स्टार्ट करते हैं पहले Logarithm में। Logarithm में आपको पहले तो ये अच्छे फॉर्मूला कोई भी तरह से याद होनी चाहिए, और सेकंड थिंग आपको जो फिलिंग दी ब्लैंक्स या हम कह सकते हैं शॉर्ट क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे Logarithm से, दो क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे जो तीन मार्क्स का होगा ईच, दैट मीन्स टोटल हुए सिक्स मार्क्स, और दो क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे फोर मार्क्स के, that is eight marks. So eight plus six plus three that is seventeen marks का आपका ये पूरा चैप्टर होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी पासिंग मार्क्स जो होते हैं, अगर सेवेंटी मार्क्स का पेपर है तो पासिंग मार्क्स होते हैं आपके ट्वेंटी थ्री, बट इस बार आपका फिफ्टी सिक्स मार्क्स का पेपर है तो वहाँ पे पासिंग मार्क्स आपका एटीन या नाइनटीन हो सकता है। तो अगर आप थोड़ा बहुत भी ध्यान देते हैं Logarithm में तो आपका फेल होना नामुमकिन सा हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पेपर सॉल्यूशन। और जो पेपर के क्वेश्चन हैं, कम टाइम में जब भी आप कोई भी प्रिपरेशन करो, कोई भी सब्जेक्ट हो आपका फर्स्ट सेमेस्टर या आप नेक्स्ट सेमेस्टर में जाओ तो सेकंड सेमेस्टर में, जब कम आपके पास टाइम है और आप नए हैं GTU के लिए, इसीलिए मैं बता रहा हूँ आपको कि जो भी क्वेश्चन होंगे वो ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट रिपीट क्वेश्चन होंगे। मतलब कि अगर आप प्रीवियसली पांच पेपर्स करके जाते हो तो आई एम श्योर दैट कि कोई भी क्वेश्चन आपसे छूटेगा नहीं। तो तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे विंटर 2019, विंटर 2018 एंड विंटर 2017 का पेपर सॉल्यूशन वन बाय वन एक एक कंटेंट के साथ डालेंगे। पहले Logarithm, फिर मैट्राइसिस और उसके बाद जो भी आपके चैप्टर्स है वन बाय वन। तो पहले होगा विंटर 2019 का पेपर सॉल्यूशन, फिर होगा 2018 का, फिर होगा 2017 का। और यही पीडीएफ अगर आपको चाहिए, यहाँ पे आपको वीडियो तो मिल जाएगी बट यही चीज़ आपको पीडीएफ में चाहिए तो आप गूगल प्ले स्टोर में ये लिख लीजिएगा, वहाँ पे आपको एक ऐप मिल जाएगी, डाउनलोड कर लीजिएगा। और लिंक अगर चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो वहाँ पे आप जाके वो डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी और एग्ज़ाम के आखिरी दिन में वो बहुत ही काम आने वाली है आपको। और हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी ये शेयर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले आज का जो फर्स्ट लेक्चर होगा वहाँ पे मैं इस बेसिक फॉर्मूला को किस तरह से याद करना है वही आपको बताऊंगा, फिर हम स्टार्ट करेंगे पेपर सॉल्यूशन के साथ। तो सबसे पहले log x plus log y, that means what, जब भी दोनों log के बीच में एडिशन है तो आपको क्या करना है, यहाँ जो भी आपकी x एंड y है उनका मल्टीप्लिकेशन करना है। सिमिलरली अगर यहाँ पे माइनस है तो आपको क्या करना है, डिवाइड कर देना है। और अगर कोई भी log x दिया है और उनकी पावर n है तो वो जो n पावर है, ये पावर जो है वो log के आगे मल्टीप्लाई हो सकती है। फिर आता है basic rule, log one always zero होता है, ये बहुत ही काम आने वाला है आपको। नेक्स्ट, अगर कोई भी पावर है a raise to log a x, मतलब इनका बेस भी ए, ए है और यहाँ पे x है, तो अगर बेस और ये दोनों सेम है तो यहाँ जो भी वैल्यू होगी वही आपकी वैल्यू बन जाएगी। इसी इसी तरह से आप किस तरह से बेस को चेंज कर सकते हैं, उनके लिए जो रूल है वो है log x y। Log x y का मतलब यहाँ जो बेस में है वही आपका नीचे हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, और यहाँ पे y जो है वहाँ वो ऊपर आपका log y बन जाएगा। तो इस तरह से आप ये छह फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, तो छह में से ऑलमोस्ट हर एक एग्जाम्पल आपका जो 70 मार्क्स का कंटेंट है वो आपको मिल जाएगा। बट आपको करना क्या है, एक तो ऐप डाउनलोड करनी है और दूसरा वीडियोस को मैक्सिमम शेयर करना है।
क्या करना है, वीडियो को मैक्सिमम शेयर करना है। और दूसरी चीज़ एक और, अगर आप ऑफलाइन कोचिंग चाहते हो इन दी भुज सिटी तो भी आप यहाँ आ सकते हो। एड्रेस नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दिया गया है, जो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक है उनके बिल्कुल पास में ही है इंस्टीट्यूट, तो आप वहाँ पे भी विजिट कर सकते हो। तो ये था आपका पहला कंटेंट जहाँ पे हमने इस फॉर्मूला की बात की है। नेक्स्ट कंटेंट में हम बात करेंगे क्वेश्चंस को किस तरह से आपको सॉल्व करना है। So thank you so much for watching this video and please like, share and subscribe the channel.